इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Yees D Capsule SR को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार बिना भोजन के लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति और दवा के प्रति आपकी प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। जब तक आपका डॉक्टर सिफारिश करता है तब तक आपको इस दवा को लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएँ जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ दवाएँ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। अधिकांश आम दुष्प्रभाव डायरिया, पेट फूलना, पेट दर्द, मुँह में सूखापन और सिर दर्द हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ ठीक हो जाते हैं। यदि आप किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। यह उनींदापन और चक्कर आने का कारण भी हो सकता है, इसलिए ड्राइव न करें या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवन शैली में बदलाव जैसे ठंडा दूध पीना और गर्म चाय, कॉफ़ी, मसालेदार भोजन या चॉकलेट से परहेज करना आपको बेहतर परिणाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। यदि आपको लिवर की बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक निर्धारित कर सके। Yees D Capsule SR के लाभ। गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग, एसिड रिफ्लक्स का उपचार। गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग जीआरडी एक पुरानी दीर्घकालिक स्थिति है जिसमें पेट में एसिड का अत्यधिक उत्पादन होता है। Yees D Capsule SR आपके पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है और छाती में जलन और एसिड रिफ्लक्स से संबंधित दर्द से राहत देता है। आपको इसे ठीक उसी तरह लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारित किया गया है। जीवन शैली में कुछ सरल बदलाव जीईआरडी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचें कि कौन से खाद्य पदार्थ नाराज़गी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे, अधिक बार भोजन करें। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो वज़न कम करने की कोशिश करें और आराम करने के तरीके खोजने की कोशिश करें। सोने के तीन माइनस चार घंटे के अंदर खाना ना खाएँ। कार्यात्मक अपच का उपचार। कार्यात्मक अपच अपच के लिए एक और शब्द है जो किसी विशिष्ट कारण से जुड़ा नहीं है। इसके कारण खाने के बाद जल्दी पेट भरा हुआ महसूस होना, पेट में दर्द या बेचैनी, जी मिचलाना और पेट फूलना जैसे लक्षण हो सकते हैं। Yees D Capsule SR पेट के खाली होने की दर को बढ़ाकर इन लक्षणों का इलाज करने में मदद करता है। अपने चिकित्सक के निर्देशों का सावधानीपूर्वक पालन करें और अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए उचित जीवनशैली में परिवर्तन करें।
Yees D capsule SR के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। यीस डी के सामान्य दुष्प्रभाव। दस्त, पेट फूलना, पेट दर्द, मुँह में सूखापन, सिर दर्द। यीस डी कैप्सूल एसआर का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएँ, क्रश या तोड़ें नहीं। यीस डी कैप्सूल एसआर को खाली पेट लेना है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।